आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल दे डिजिटल गौरफ पे आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप डायेटली इंस्टाग्राम के थ्रू एट रन कर सकते हो और इस वीडियो में मैं आपको पूरी प्रोसेज स्टेवाइ समझाऊंगा है उसके पहले हम कुछ टम समझ लेते हैं सबसी वहली टम होती है और अर्गनिल ट्राफिक आप सेकेंड होती है अपने दोनों में डिफ्रेंस क्या है और अस बहाता है आये शेर आये कमेंड आये उसका एंगेजमेंट आटोमेटिकल इंक्रीज हुआ मतलब यहाँ पे आपने कुछ पेमेंट नहीं दिया है उस सोचल मीडिया प्लेटफॉर्म को कि मेरी फोटो या मेरी पोश्ट प्रमोट करते इस तरीकी के ट्राफिक को हम बोलते हैं और अर्ग इसके बताता है पेड ट्राफिक पेड ट्राफिक मतलब आपने उस पर्टिकुलर शोचल मेडिया प्लेटफॉर्म को कुछ अमाउंट दिया है प्रमोशन करने के लिए कि मेरी पर्टिकुलर पोश्ट वीडियो प्रमोट कर दे जैसे कि आपने बहुत बार देखा हो कुछ प्रमोशन जो भी एड़ाइजर था उसने इस्टाग्रम को पेसे दिये कि मेरी फोटो को प्रमोट कर दे सेम किस होता है गूगल के साथ आप कुछ भी सर्च करते हो तो एक छोटे से बॉक्स में यल्लो बॉक्स में एड़ी लिखा होता है वो भी पेड प्रमोशन है जहां आप इसे दिति हो पोस्ट को प्रमोट करने के लिए उसको बोलते हैं पेड प्रमोशन और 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 अर्गाइक ट्राफिक मतलब आपने कुछ भी पेसे नहीं दिये आपकी पोस्ट आपमेटिकली रीच कर रही है लेकिन अगर में कर्येंट सिच्वेशन की बात करूं करवाी Instagram की में बात करो तो Instagram का अभी भी भूफ अच्छा है मतलब organically reach अभी इंस्टाग्राम की भूफ्ट बेकर रहे as गंपिर्ट टू फेस्वुक þाप assessment करोगत था क्योंकि इतने पोश्यटोड हो रही तना content अपलोड हो रहा है कि आप की पोश्य प्रमोशन का सहारा लेते हैं अपने बिजनस को प्रमोड करने के लिए सो मैं उमीद करता हूँ कि आपको और ट्राफिक और पेट ट्राफिक के बारे में डिफ्रेंस समझ में आ गया होगा मैं मेरा हंडेट परसेंट दूँगा इंस्टाग्राम के उपर पूरा क्वालिटी कॉंटेंट देने के लिए आपको इस चैनल पर worship आप इस चैनल पर नहीं हैं तो सबसे बिले जनको सस्क्राइब जरूर कर लां किसे करतें 삼तर इंस्टाग्राम के ऊपर एट को रन करने के दो दजी कि रहते है तो पर प्र smells यारे ले लेकिन आप टेंशन मत लीजिए Facebook Ads Manager के ऊपर मैं पूरी डिटेल वीडियो बनाऊगा जिसमें आपको मैं सिंपल तरीके से समझाऊगा कि Facebook Ads Manager के थूँ आप कैसे Ads कर सकते हैं यहाँ पर कुछ benefit मिलते हैं जब आप Facebook Ads Manager के थूँ एड रन करते हो जब भी आप आपकी website के उपर traffic को drive कर रहे हो तो आपके पास पूरी डीटेल इंफोर्मिशन आ जाती है पिक्सल के थूँ पिक्सल क्या होता है कैसे इंट्रिगेट करते हैं यह सब चीज़े हम आगे की वीडियो में डिसकस करेंगे जब मैं आपको Facebook Ads Manager के बारे में समझाऊगा बस इतना समझेए कि फेज़ूक एड्स मेहर के थूँ आप इंस्टाग्राम के उपर भी फेज़ूक के उपर भी और फेज़ूक के जो इंट्रिगेटेट प्लेटफॉम्स है जिसके मैसेंजर हो गिया और जो भी डिफ्रेंट प्लेटफॉम है सब दूर एड्स रन कर सकते हो लेकिन जब आप तो डार्टली एड़रन करते हैं तो आप बस इंस्टाग्राम के उपर यह रण कर सकते हैं आ फेजबूक के ऊपर निकर सकते हैं अगर आपको इन प्लेटफों पे भी एड रूं करने तो आपको फेजबूक एड्स मेर के उपर जाना पड़ेगा सो मैं उमेद करता हूँ कि आपको ये चीज समझ में आ गई होगी सो अब हम समझते कि condition क्या है Instagram के उपपर add run करने की सबसे फेली condition है कि आपका जो भी profile है वो business account होना चाहिए second आपका Facebook page link होना चाहिए उस particular Instagram की profile से ये दो condition आगर आपके fulfill है तो आप Instagram पर add run कर सकते हो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है सो मैं उमीद करता हूँ कि आपको यहां तक सारी चीज अच्छे समझ में आ गए होगी सो अब हम चलते मेरी mobile skin के उपर जहां पर मैं आपको सिखा हूँ कि exactly आपको Instagram के उपर ads के से run करने तो चलते मेरी mobile skin के उपर सो अब अब आगे हो मेरी Instagram profile के उपर जो कि मेरा business account यहां पर लिखा है डिजिटल क्रिएट डिजिटल अगॉरफ जसेंट्ली मैंने इस followers हो चुके कैसे followers बढ़ाने कैसे organic रीच बढ़ानी यह सब चीजे में आपको चैनल में बताऊंगा सारी information एक वीडियो में देना impossible है तो मैं आपको डिफरेंट वीडियोस डिफरेंट ट्रिक्स Instagram की आपको इस चनल पर देते रहूंगा सो अब हम बात करते कैसे Instagram के थ्रू एड्स को रन करना है सबसे पहले आपको जो भी फोटो चूस करनी जो भी वीडियो चूस करनी आप उसको चूस कर लीजिए यहां पर हमको दो चीज़ दिखरी एक व्यू इंसाइट एक दिखना प्रमोट अगर मैं व्यू इंसाइट पर जाओंगा तो मुझे पूरा है कि इंसाइट दिखा देगा कितने लाइक्स है कितने शेर हुए कितनी फोजडियो है कि सारे इंफोर्मेशन मिल जाएगी और उसके जुडस में एक लिखा है प्रमोट का उप्शन बस आपको प्रमोटको उप्शन क्लिक करने बहूत पर यह हौँगा जैसे कि नहीं पर एक्ज के वो ज्यादा यूज करें मुझे कुछ नहीं करना है एडिट करना है पोस्ट को और जो भी हैस्टेक है मैं थोड़े कम कर देता हूं यह कुछ हैस्टेक मैंने रिमूव कर दिये डन कर दिया देखिए यह हाइलाइट हो गया मतलब इसको मैं प्रमोट कर सकता हूं आप ज्यादा हैस्टेक यूज करोगे आपकी फोटो के अंदर तो आप प्रमोट नहीं कर पाऊगे तो आपको कुछ मिनिम्म हैस्टेक रिक्वा यूर प्रोफाइल यूर वेबसाइट यूर डारेट मैसेज यहां पर लिखा है सेलेक्ट वह टू सेंट पीपल जो भी आपका ट्राफिक है वह कहां पर जाना चाहिए आपकी प्रोफाइल पर जाना चाहिए या आपके पास डारेट मेसेज आना चाहिए प्रोफाइल पर ट्रफिक आएगा अगर मैं वैबसाइट पर क्लिक करता हूं तो जो भी च्राफिक होगा एड्स के तो यहां पर कुरह सकते हो पर है यहां पर बहुत पर आपको दिफ्रेंट ऊप्शन हो गए आप शॉक्ण साइनड चूजब रहे इसके बाद यूँर। अगर मैं इस पर क्लिक करता तो जो भी ट्राफिक होगा वो मुझे डायेट मेसेज की थूँ आएगा डायेट मेसेज जो आपका target audience के option मिल जाते हैं आप target कर सकते हो कि जो आपका add है वो किसको दिखे और किसको नहीं दिखे है सबसे main benefit है digital ads का कि आप target कर सकते हो कि आपको किसको add दिखाना है जिसे कि मैंने एक target audience बना के रहकर digital market है अगर आप automatic पे click करोगे तो जो भी आपका follower base है जो भी उसका nature है जो भी उसका behavior है उस according उन सारे लोगों को target करेगा और जहां तक मेरा suggestion है कि starting में आप automatic पे ना जाए जब तक आपका follower base बन ना जाए 5000 या 10,000 follower at least क्योंकि जब Instagram को अच्छे समझ में आता है किस तरीकी का audience base आपके पास है और custom audience base के एक अपने benefit है कि आपके according target कर सकते हो लेकिन automatic पे जाओगे तो आपके follower base के according targeting होगी so मैं यहाँ पे choose कर लेता हूँ create your own तो यहाँ पे आपको कुछ option मिल जाते audience name, location, interest सबसे बहले हम बात करते ही audience name जो भी आप target करे है जिस भी types of audience को आप target करना चारे है उसका आप नाम दे सकते हो कि नाम बस आपको दिखेगा यह किसी और को नहीं दिखेगा यह बस आपकी सहुलियत के लिए जिसके मैं नाम देता हूँ IG ads demo यहाँ पे नाम होगे उसके बाद location choose करने का आपके पास option यहाँ पे दो चीज मिल जाती है आपको original और local जिसे मैं local पे जाता हूँ तो जहाँ पे आप बेटे हो जो आपकी current location है उसके according भी आप location choose कर सकते हो आपके आज़ पास के लोगों को भी आप target कर सकते हो तो यहाँ पे 5 km के range यहाँ पे मैं 1000 लोगों को target कर सकता हूँ अगर मैं radius को increase कर देता हूँ तो मैं target कर सकता हूँ almost 2,00,000 potential people को मेरी location के according मतलब मेरी location के 30 km के दाएरे के अंदर जो भी 2,00,000 लोगों आ सकते हैं उनको मैं target कर सकता हूँ तो मैं regional पे बेले जाता हूँ regional पे for example मुझे डेली को target करना है डेली region यहाँ पे आप tick कर दीजिए जिसी में आगे बढ़ा तो यहाँ पे एक figure लिखा आगया इतनले लोगों को मैं target कर सकता हूँ तो मैं मेरे potential people के reach हो सकते हूँ अब मैं इसको और define करूँगा मुझे कितने लोगों को target करना है किस टाइप के लोगों टार्गेट करना है for example जो interest रखते हैं digital marketing के अंदर digital marketing Instagram उसके बाद social media marketing online advertising अब मैं इसको done कर देता हूँ जैसे मैंने इसको done किया तो देखो मेरा जो reach था वो कम हो गया पहले अल्मोश एक करोड़ नभे लाग potential reach थे जैसे मैंने targeting करी specify करा चीजों को किसको target करना है तो मैंने reach कम हो गए यहाँ पे मैंने specific targeting कर दी यहाँ पे अब मैरे potential reach हो गए 57 lakh something अब मैं एज को भी target करता हूँ मुझे 65 तक जाना ही नहीं है यहाँ पे मैं जाओंगा 18 से 40 तक male female आप चूज कर सकते हो क्या को male को 8 दिखाना है कि female को दिखाना है अब आपके according चूज कर सकते हो जैसे मैं female पे जाता हो तो मेरे रीच कम हो जाएंगे मैं इसको क्लिक करता हो जाएंगे इसको मैं टिक कर देता हूँ यहाँ पे आप मैरे रीच और कम हो गया 47 lakh रीच हो गया क्योंकि मैंने आप target को और specify कर दिया और इस सबसे बड़ा benefit paid का कि आप target कर सकते हो किसको दिखना चाहिए अब इतने टोटल रीच होगे कि इतने लोगों तक में पहुच सकता हूँ अब वो मेरे बजट के according depend करेगा अब मैं इसको टिक करता हूँ और आगे बढ़ता हूँ अब यहां पर आदा बजट का यहां पर minimum 80 रूपीज से पर एडे 40,000 तक spend कर सकते हो एड्स के उपए और मेरा समझ में आएगा कि किस थरीकी से targeting हो रही है मुझे क्या modification करने आप यहां पर minimum 80 रूपीज का बजट ले सकते हो उसके बाद maximum 40,000 पर एडे का बजट लेके एड्स रन कर सकते हो यहां पर लिमीट कम है लेकिन जब आप फिर जो एड्स मेनर के थूर रन करते तो यह लिमीट आपकी और बढ़ जाती है आपको चाहिए उद्विश कर सकते हो पर एडे के साफ से भी जैसे में बजट बढ़ा रहा हो तो मेरे estimate रीच बढ़ रहे हैं जैसे में बजट कम कर रहा हो मेरे estimate रीच कम हो रहे है मालो में 200 का budget करता हूँ टो मेरे reach है 2600 टू 6800 तक इतने मुझे सकते हैं टो हंडुरा के टेली बजट एंपर यह मैंने वन ये कर आई हैं आप आ डो दिन का कर सकते वो पांद जो भी आपके अकरणिक है आप को कर सकते हो वह सबसे पहले आप आपका वजट आपका क करें कि कि आपको 100 पνεके रन करnaj किंख talk ज्यादा पेशो के इस रन ना करें क्योंकि यह चीज़ा को करते आएगी अगर आप एकदम से 1000 रुपे के रन कर दो और आपको रिजल्ट नहीं मिला तो आपको हजार रुपे डायेट लिए तो आप कोशिच करिए पहले टेस्टिंग करिए कि 100 रुपे में कितनी रीच आई आप फोटोस के दर क्या मोडिफिकेशन कर सकते हो जो भी आपका बिजनेस से हो उसको आपको किस तरीक से फोटो के अकॉर्डिंग प्रमोड करना है वीडियो उसके अकॉर्डिंग प्रमोड करना है यह सारी चीज़े आप कर सकते हो बस मेरा यह सेशन है कि स्टार्टिंग म जब भी आप Facebook के थूँ या Instagram के थूँ एड्स को रन करते हो तो आप network marketing, quick to earn scheme ऐसे word को use ना करें क्योंकि इससे Instagram उसको scam समझेगा और वो एड्ड रन ही नहीं होगा जब आपके account में amount एड्ड करते हो फिर आपका एड्ड रिव्यू में जाता है सो जब रिव्यू में जाता है तो सारी चेक होती है कि आपका एड्ड eligible है की नहीं है अगर आपका एड्ड eligible नहीं हुआ तो वो reject हो जाए और आपका एड्ड लाइव नहीं होगा सो आप कोशिश करिए कि आप जो भी शब्द यूज़ करते हो जो भी वर्ड यूज़ करते हो वो सो समझ के करे इसकी condition आपको Google पे मिल जाएगी और मैं एक पूरी dedicated video बना दूँग कि क्या क्या condition होती Instagram और Facebook ads के उपर run करने की क्योंकि एक single video में सारी information देना possible नहीं है सो मैं उमीद करता हूँ कि यहां तक आपको सारी सी समझ में आ गई होगी अब हम आगे बढ़ते For example मेरा जो daily budget है वो 200 का है और duration है one day का लेकिन यहां पर मैं अभी ads run करके नहीं दिखा पाऊँगा आपको जो भी मैं ads run करता हूँ वो मैं Facebook ads mirror के थूरू run करता हूँ सो वहाँ पर मेरी setting के अंदर कुछ capping लगी होगी है budget की सो मुझे वहाँ से वो change करना पड़ेगा तभी मैं ads run कर सकूँगा Instagram के थूरू बस क्या कि कोई simple ही process मैं आपको समझा देता हूँ बस आपको यहाँ पर क्लिक करना है तो आप next page पर आओगे तो यहाँ पर आपको प्रिव्यू आगया कि destination क्या है आपका लर्द मोर आएगा और जो link है वो link आगया यहाँ पर audience को भीज़े जाएगा Instagram के थूरू audience का नेम क्या है आईजी एट्स 18-40 डैली बजट आपका आगया 200 एक दिन के लिए पैमेंड अवेलेबल बेले सभी मेरे अकाउंट में कुछ है नहीं क्योंकि जो भी मैं एट्स रून करता हूँ वो फेजू एट्स मेरे के थूरू रून करता हूँ आपको कुछ नहीं करना है बस आपको सबसे पेले पेमेंड पर क्लिक करना है और जो भी आपको पेमेंड करना है फूर रिजांबल 200 एट करना है उसको यूपी आई कैसरो आपके Instagram के एट्स मेरे के अंदर एट कर सकते हैं जैसे ही आपका एट का बजट आ गया तो यहाँ प 236 सो एट लिस्ट आपको इतना अमाउंट तो आपके Instagram के एट करना ही पड़ेगा उसके बात आपको कुछ नहीं करना है जस्ट आपको क्रियेट प्रमोशन के ऊपर क्लिक करना है और आपका एट रिव्यू पर जाएगा रिव्यू के पास जैसे वह पास जाता है तो आपका आपको समझ में आला किस तरीकी के एट साफ रन नहीं कर सकते हो तो यह थी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको बहुत ही सिंप्लिफाई तरीके से Instagram के ऊपर एट को रन करके सिखाया अगर आपको इसके अलावा भी कुछ डावट है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर प मिलने वाले सो अब हम मिलते हैं नेक्ट वीडियो में एक आसम कंटेंट के साथ थेक्यू सो मच